Corona virus जो कि विश्वव्यापी महामारी बन चुका है, दुनिया के बड़े बड़े देश इस समस्या का निदान अब तक नहीं खोज पाए हैं। ऐसे में अमेरिका समेत कई देशों ने इसे चीन की साजिश बताया था। हालांकि अब तक इसका कोई ठोस सबूत तो नहीं मिल पाया है, लेकिन अब ऐसी खबर सामने आ रही है कि चीन ने जानबूझकर coronavirus की जानकारी शुरुआत में नहीं दी और सब कुछ जानते हुए भी इसे बढ़ने दिया। मीडिया रिपोर्ट्स के अनुसार चीन की सरकार ने भी coronavirus के बारे में जानकारी मिलने के बावजूद सात दिनों तक इसे फैलने दिया। मीडिया रिपोर्ट्स की माने तो चीन की सरकार को चौदह जनवरी को ही इस बात की जानकारी मिल गई थी कि Corona ने देश में महामारी का रूप ले लिया है, लेकिन सात दिन तक इसका अलर्ट जारी नहीं किया गया। विदेशी मीडिया के अनुसार चीन की शीर्ष स्वास्थ्य एजेंसी ने चौदह जनवरी को प्रांतीय अधिकारियों को नए coronavirus की जानकारी देते हुए सचेत कर दिया था कि ये एक महामारी जैसी स्थिति है। इसका भी अधिकारियों ने इस बात की जानकारी बाहर किसी को नहीं बताई। रिपोर्ट में बताया गया कि राष्ट्रीय स्वास्थ्य मिशन ने गुप्त रूप से महामारी से निपटने की तैयारियों के आदेश दिए, जबकि राष्ट्रीय टेलीविजन के जरिए लोगों को सतर्क नहीं किया गया। Subscribe our channel and press the bell icon for more updates.